Hello everyone, welcome to tarot world. Tarot card की रहस्यमय दुनिया। फ्रेंड्स, Scorpio का निकाल रही हूँ। आने वाला समय कैसा दिखने वाला है, क्या होने वाला है, चलिए देखते हैं। सितंबर मंथ से स्टार्ट होगा आपका और दिसंबर, नवंबर दिसंबर तक का रहेगा पीरियड। तो चलिए देखते हैं कैसे क्या होने वाला है। इससे पहले मैं कान्हा जी का नाम लेना चाह रहे। हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे। चलिए आपके क्या मूवमेंट्स होने वाले हैं, कैसा क्या करने वाले हो, चलिए देखते हैं कार्ड्स के थ्रू कैसा क्या रहने वाला है आपका लाइफ में। अपने पर्पज़ से देखें, जॉब के लिए, career के लिए, marriage के लिए, जिस भी पर्पज़ से आप देखना चाह रहे हैं वीडियो। चलिए देखते हैं क्या होने वाला है आपके लाइफ में। समय का पहिया घूम चुका है, ठीक है, और अपने कार्य में देखो बिल्कुल इतना अच्छा कार्ड आया है और गॉड भी कह रहे हैं कि देखो मूवमेंट हो रहा है आपके लाइफ में, ठीक है। और मुझे ऐसा लग रहा है कि आने वाला समय बहुत कुछ, बहुत कुछ जो आपकी जर्नी चल रही थी उसमें आप आगे बढ़ने वाले हो। चलिए देखते हैं कार्ड्स के थ्रू और भी क्या होने वाला है। सितंबर मंथ से थोड़ा मूवमेंट जो है, कभी-कभी आपका मूड स्विंग्स होगा लाइफ में, ऐसा लगेगा कैसा क्या रहने वाला है, बहुत जैसे काम का प्रेशर रहेगा, किसी भी तरह का काम आपका हो सकता है। marriage पर्पस से अगर देख रहे हो तो marriage के बाद बन रही है, फिर कभी-कभी ऐसा लगता है कि जैसे बात नहीं बन रही, इस टाइप का भी होगा। ये general reading है, इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखें। और क्योंकि पर्सनली अगर आप रीडिंग लेते हो तो उसके बाद अलग होता है। और आपके अंदर कितना भी कुछ प्रॉब्लम आए, कुछ भी फेस करना पड़ेगा, लेकिन अंदर से आप स्ट्रांग रहोगे, दिमाग से मजबूत रहोगे, हर प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकोगे, ठीक है। और एक मैंने बोला ना, एक नई जर्नी आप गॉड पे बिलीव रख के एक नई जर्नी आप जियोगे, ठीक है। एक नई जर्नी का मुझे ऐसा दिख रहा है कि नई जर्नी आप जीने वाले हो, एक नया तरीका कुछ होने वाला है, कुछ तो चेंज होगा और मेजर चेंज होगा, ठीक है। जीवन में आगे बढ़ रहे हो, बस ये समझ लें। लाइफ में बहुत उतार चढ़ाव हुआ है आपका, अप एंड डाउन्स बहुत देखा है। चलिए अभी देखते हैं और भी कार्ड्स के थ्रू कैसा क्या रहने वाला है आपके लाइफ में, क्या होने वाला है। सितंबर टू दिसंबर है। जो भी काम आप कर रहे हैं थोड़ा सा पेशेंस भी रखना है। और ये मैं कहूँगी जिस भी पर्पज़ से ये वीडियो देख रहे हैं, आप थोड़ा हड़बड़ी बहुत करते हो, हड़बड़ मचाते हो, जैसे दिमाग में हो जाता है, कभी काम का प्रेशर की वजह से हो जाता है। जो भी काम आप करते हैं, जिस भी पर्पज़ से ये वीडियो देख रहे हैं, स्टूडेंट देख रहे हैं उनके लिए भी है, marriage जिनके हो चुके हैं उनके लिए भी है। जो भी आप काम को ले रहे हो, कर रहे हो, हड़बड़ाहट में कोई काम नहीं करना, ठीक है, क्योंकि उसमें कुछ गड़बड़ हो सकता है फिर। और जो आपने सपना देखा है वो साकार ज़रूर होगा, ऐसा भी दिख रहा है बिल्कुल। और दो दो काम ऐसा लग रहा है मुझे, दो काम कुछ अपॉर्चुनिटीज़ है आपके लाइफ में, दो कुछ ऐसा डिसीज़न लेने वाले हो, कुछ ऐसा जो आपको लग रहा है कि क्या करूँ क्या नहीं, ऐसा बहुत ज़्यादा उथल पुथल भी चलता है। बट आपके लाइफ में पैसा बहुत है, घर परिवार सब चीज़ है आपके लाइफ में, ठीक है। अगर फाइनेंशियली कहीं किसी को दिक्कत हो रही थी तो वो मुझे लग रहा है कि अभी से four after four weeks after four months किसी किसी के लिए आफ्टर फोर यानी फोर इयर्स के अंदर भी बहुत बहुत ज़्यादा ग्रो करोगे आप लोग फाइनेंशियली। लाइफ में पूरा बैलेंस है, आपके गॉड जिस भी रिलीजन के हैं, आपके गॉड आपके ऊपर नज़र रखे हुए हैं और उनका जो है ना आशीर्वाद मिल रहा है। बस ये समझ लो, आपको आशीर्वाद मिल रहा है। ऐसा लग रहा है। देखो कार्ड्स में है ना, बिल्कुल बैलेंस आपका हो रहा है लाइफ में। और जो कहते हैं जिस भी गॉड को आप मानते हो उनके उनके तरफ से आपको आशीर्वाद मिल रहा है। और फाइनेंशियली देखो लव लाइफ का अगर आप देख रहे हो तो वाइफ हस्बैंड हो, हस्बैंड वाइफ हो, बॉयज़ गर्ल फियांसी हो, कोई भी है, या फैमिली में कहीं कुछ ऐसा है, तो मुझे ऐसा लग रहा है अब रिश्ते सुधर रहे हैं, रिश्तों में सुधार हो रही है। और किसी के लिए अगर आपको किसी का वेट कर रहे थे, आपको कोई अपॉर्चुनिटी नहीं मिल रहा था कि कहीं से marriage के लिए आपको लग रहा था कि marriage नहीं हो रही है, कहीं से कोई ऑफ़र आए, तो मे बी ऑफ़र दो महीने के अंदर आने वाला है, ठीक है। जब से ये वीडियो देखेंगे दो महीने के अंदर कहीं ना कहीं से आपको एक अच्छा रिश्ता आने वाला है, ऐसा दिख रहा है। और बहुत कोई है जो आप जिस तरीके का चाह रहे हो, चाहे बॉय हैं गर्ल हैं, जिस तरीके का आप चाह रहे हो वैसा ही मिलेगा, ठीक है। आपके गॉड ने आपको माफ़ कर दिया है, कुछ भी अगर वैसा किया था आपने, आपके गॉड आपको माफ़ कर रहे हैं। और बिल्कुल बैलेंस में, देखो बैलेंसिंग का दो दो कार्ड आया है तो आपकी लाइफ जो है अब बिल्कुल बैलेंस में रहने वाली है, ठीक है। जो अप एंड डाउन्स आपके लाइफ में चल रही थी वो अब बैलेंस में आ रही है। किसी चीज़ को गिल्ट करने की गिल्ट अगर आपको है मन में, या किसी तरह का कुछ भी अगर मन में चल रहा है, तो उस चीज़ को भूल जाएं, आगे बढ़ें आपके लाइफ में। मैं क्योंकि गॉड ने आपको माफ़ कर दिया, ठीक है। जब गॉड ने माफ़ कर दिया तो फिर किसी को ज़रूरत नहीं है। और जो भी चीज़ आपकी लाइफ में चल रहा था उसको रिलीज़ करें। कुछ ऐसा घटित हुआ है जिससे आप बाहर नहीं, नहीं निकल पाते हो, लेकिन अब आप निकल जाएंगे और हर चीज़ को एक्सेप्ट करके आप लाइफ में आगे बढ़ने वाले हैं। चलिए और भी कार्ड्स के थ्रू देखते हैं Scorpio क्या हो रहा है आपके लाइफ में और क्या होने वाला है, कैसा चल रहा है करंट लाइफ। एग्जिस्टेंस, किसी चीज़ से बाहर आ रहे हो आप, किसी चीज़ से। अब अपने तरीके से देखें इस चीज़ को। कभी कभी लेज़ी भी हो जाते हो, थकान हो जाती है शरीर में या कुछ लेजीनेस आ जाता है। और आपका पास्ट का जो भी आपका कर्मास था, अच्छा बुरा, वो सब अब कर्म जो कहते हैं ना, कर्म फलित होना, मेहनत फल, मेहनत का फल मीठा होना, वो चीज़ हो रहा है। पास्ट का जो भी था वो ख़त्म हो गया, ठीक है। टर्निंग इन, अब अपने लाइफ में आप अंदर ही अंदर तक सोचते हो, देखते हो खुद को, और अब आपको जो भी परेशान कर रहा था, कर रही थी, कोई भी हो सकता है वो चीज़, जिस चीज़ से आपको परेशानी हो रही थी, अब वो कुछ कोई परेशान नहीं कर सकता है आपको, क्योंकि अब आप अपने जीवन में आगे बढ़ चुके हैं, ठीक है। मैंने बोला है फोर मंथ्स के अंदर अभी से आपके लाइफ में बहुत बड़ा चेंज होगा, ठीक है। और आप शांत रहें, कोई कुछ कहता भी है तो आप इग्नोर करेंगे उस चीज़ को और आगे बढ़ेंगे लाइफ में, क्योंकि समय आ चुका है आपका।
जो चीज़ आपको दूर से दिख रही है वो पास मिल आने वाली है। पोस्टपोनमेंट मुझे ऐसा लग रहा है विद इन फोर मंथ्स जब से ये वीडियो देखेंगे आप, विद इन फोर मंथ्स आपके लाइफ में एक बदलाव होगा और पॉजिटिव बदलाव होगा, ठीक है। वो होता है ना कि कैसा बदलाव होगा, पॉजिटिव बदलाव। कुछ तो लाइफ में ऐसा था तो उस चीज़ के लिए गॉड ने आपको फॉरगिव कर दिया है। और कुछ इल्यूजन अगर आपके लाइफ में था तो वो ख़त्म हो रहा है, ठीक है। और किसी का गाइडेंस अगर आपको लेना है तो ले सकते हो, या मिला है कहीं फैमिली में, फ्रेंड्स सर्कल में, ऐसा भी लग रहा है मुझे कि आपके आपको गाइडेंस अगर मिला है बहुत अच्छी बात है, नहीं तो गाइडेंस लें कहीं से, ठीक है। जिस भी चीज़ के लिए आप देख रहे हो, चाहे स्टूडेंट हैं, फैमिली में हैं, कुछ भी। और प्रोजेक्शंस का कार्ड आया है इन केस किसी का लाइफ में। और आप एक चीज़ और मैं बोलना चाहूँगी, आप अपने अंतरात्मा की आवाज़ को ज़रूर सुनेंगे, चाहे कोई भी मोमेंट आए, ठीक है। आपको किसी तरह का डिसीज़न लेना है तो आपका दिल और दिमाग जो कह रहा है वही चीज़ करना है। ये नहीं किसी के बहकावे में आ गए या किसी के बाद नहीं, जो आपका अंतरात्मा कहता है वही काम करना है। चाहे ये general reading है, इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखें। ऐसा बहुत बार आपकी लाइफ में हुआ है कि आप किसी से मिलते जुलते हो और उसके साथ बहुत अच्छा दोस्ती होता है, या वाइफ हस्बैंड का रिलेशन है, या बहुत यानी किसी भी तरह का ऐसा रिश्ते में कहीं जुड़ते हो, दोस्ती में, फ्रेंड्स में, तो शुरुआत में वो चीज़ बहुत अच्छा हो जाता है, लेकिन जब बहुत ज़्यादा अटैच होते हो तब आपको पता चलता है कि ये इंसान ऐसा है या ऐसी है, और उस उसके बाद आपके लाइफ में उसका दूसरा चेहरा दिखता है। ऐसा मुझे क्योंकि कार्ड्स के थ्रू दिख रहा है मुझे, ठीक है। तो ये चीज़ आपके लाइफ में होता है और होगा, आगे भी होगा, तो इसलिए इस चीज़ को ज़रूर ध्यान रखना। उस समय फिर आपको अपने अंतरात्मा की आवाज़ सुनना है, ठीक है। समझ गए होंगे, मुझे ऐसा लग रहा है। और किसी के बारे में अगर आप सोच रहे हो तो वो भी इंसान आपके, क्योंकि general reading है, बार बार मैं बोल रही हूँ, तो अब वो भी इंसान सोच रहा है आपके लिए और आपके लाइफ में अब फ्लावर ब्लूम कर रहे हैं। और थोड़ा सा मैंने यही कहा है कि पेशेंस भी रखना है और हड़बड़ाहट में कोई काम नहीं करना है, इस चीज़ का भी ध्यान रखें। जैसे कोई डिसीज़न लेते हो हड़बड़ाहट में नहीं लेंगे। पेशेंस का देखो मैंने बोला है और पेशेंस का कार्ड भी आए, दो दो कार्ड्स आए, तो पेशेंस तो आपको रखना ही रखना है, चाहे जिस भी रिश्ते में देख रहे हो, रिश्ते के लिए देख रहे हो या अपने career के लिए देख रहे हो या स्टूडेंट्स अपने लिए देख रहे हैं, तो पेशेंस ज़रूर रखेंगे। और क्योंकि अप एंड डाउन जैसे हो रहा था आपके लाइफ में, तो कहीं कोई, इसलिए मैं कह रही हूँ अपने अंतरात्मा की आवाज़ को ज़रूर सुनेंगे, ठीक है। कोई ऐसा चीज़ है जो जहाँ आपको लग रहा है कि अभी थोड़ा फंसी हुई हूँ, फंसा हुआ हूँ, कैसे क्या निकलूँगा मैं, ज़रूर निकलेंगे आप। और लव लाइफ में अगर आपका लाइफ में कुछ चल रहा था तो वो ख़त्म हो रहा है, परेशानियाँ लव लाइफ की ख़त्म हो रही हैं, जो भी इन आउट का सिचुएशन था किसी किसी का, या बार बार कहीं आपका प्रपोजल आ रहा था फिर ख़त्म हो जा रहा था, कुछ इस टाइप का था, उनके लिए मैं कहूँगी कि अब वो ख़त्म हो गया है। इसलिए मैं कह रही हूँ कि अब आपके गॉड ही आपको door to romance and yin and yang का आया है, तो पेशेंस रखें, दरवाज़ा ज़रूर खुलेगा आपके लिए, गॉड आपके खोल भी रहे हैं। इसलिए मैं कहती हूँ कि कहीं ना कहीं कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो आपको नज़र दोष का हो सकता है। मुझे ऐसा लग रहा है कहीं नज़र लगती है या फिर किसी की नज़र आप पे ऐसा हो जाता है कि वो खुश नहीं होता, वो बंदा या बंदी जो भी है आपको देख के खुश नहीं होता है। इस टाइप के कार्ड्स आए हैं, इसलिए मैंने बोला है। चलिए अब आप जिस भी रिलीजन के हैं, आपके गॉड क्या कहना चाह रहे हैं, चलिए देखते हैं कार्ड्स के थ्रू। परफेक्ट टाइमिंग, मैंने बोला ना टाइमिंग तो आ गई है आपकी। जब से ये वीडियो देखेंगे तो मुझे ऐसा लग रहा है फोर मंथ्स के अंदर आपके लाइफ में चेंजेस होंगे और अच्छे चेंजेस होंगे, ठीक है। यानी जो आप मेहनत कर रहे हो वो उस चीज़ पे रंग लाएगी। अगर marriage के लिए देख रहे हो, marriage का प्रपोजल आएगा। career के लिए देख रहे हो तो career में बिग हैप्पी चेंजेस देखो, perfect timing and big happy changes का भी कार्ड आया है। चलिए और कार्ड्स देख लेते हैं। एक कार्ड मैं और निकालूंगी Scorpio आपके लिए। ट्रस्ट, खुद पर ट्रस्ट रखें, अपने गॉड पे ट्रस्ट रखें। इन केस कभी कहीं कुछ ऐसा होता है तो डायरेक्शन चेंज भी कर सकते हैं, ऐसा मुझे लग रहा है। ये आपके गॉड जिस भी रिलीजन के हैं, आपके गॉड आपसे कह रहे हैं। पसंद आता तो लाइक से सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि किसी और का भी भला हो फ्रेंड्स। Thank you.